अस्सलाम वालेकुम। सवाल ये है, किसी नॉन मुस्लिम या हिंदू को घर किराए से दे सकते या दुकान जिसमें वो जिसमें वो मूर्ति पूजा भी करता हो, दुकान किराए से देती तो सुबह दुकान खोलता उस टाइम ही मूर्ति पूजा करता है, शाम को भी मूर्ति पूजा करता है, तो दुकान को किराए से देने में पैसा हराम का होगा या जायज़ का होगा?
ये एक भाई का सवाल है, इनका कहना है कि किसी नॉन मुस्लिम को, गैर मुस्लिम को किराए पे घर दे सकते कि नहीं, क्योंकि वो किराए पे घर लेगा तो उस घर में बुत की पूजा करेगा, मूर्ति की पूजा करेगा, तो इस्लाम में इसकी गुंजाइश नहीं है, तो क्या उसको किराए से मकान दे सकते कि नहीं? अगर कोई शख्स आपकी दुकान या आपका कोई मकान इसलिए मांगता है कि उसको मंदिर बनाएगा या उसमें मूर्ति पूजा करेगा, यानी ख़ास उसी चीज़ के लिए कोई मांग रहा है, तो ये अलग चीज़ है। ऐसा इस्लाम में गुंजाइश नहीं है। इस्लाम एक अलग अपनी पहचान रखता है, अपनी शनाख्त रखता है। इस्लाम का अपना एक वाज़ेह अकीदा है कि वो मूर्ति पूजा पे बिल्कुल उसकी कोई गुंजाइश नहीं देता, और इस दीन इस्लाम ये तौहीद पर कायम है, सिर्फ अल्लाह की इबादत होनी चाहिए, उसके अलावा किसी की पूजा पाठ नहीं हो सकती इस्लाम में। इसलिए ना मुसलमान ये कर सकता है, ना किसी को इसके लिए अलाउ कर सकता है, ना ऐसे किसी काम में मदद कर सकता है। अब रहा मसला ये कि गैर मुस्लिम को रहने के लिए घर दे सकते कि नहीं, तो देखिए गैर मुस्लिम को जब आप घर देते हैं तो रहाइश के लिए देते हैं। अगर कोई नॉन मुस्लिम, कोई गैर मुस्लिम रहने के लिए घर मांग रहा है, कोई दुकान नहीं खोल रहा उसमें, कोई गलत चीज़ की दुकान खोलने के लिए नहीं मांग रहा है, अपनी रहाइश के लिए मांग रहा है। अब उस घर में रहते हुए वो अपने मज़हब के मुताबिक क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप उसको घर दे सकते हैं, क्योंकि आप घर इसलिए नहीं दे रहे हैं कि उसमें कोई गलत काम करे, बल्कि इसलिए दे रहे हैं कि उसमें रहे। तो आपका जो उसके साथ एग्रीमेंट है वो रहाइश का, आप उसको रहाइश के लिए दे रहे हैं, तो ज़ाहिर सी बात है नॉन मुस्लिम है तो अपने मज़हब के मुताबिक जो चाहे वो करेगा, तो आपका जो मामला हो रहा है वो घर देने से, तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है। इसकी दलील क्या है, क्यों हम ऐसा करें? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को बहुत सारी तालीमात दी इस सिलसिले में कि गैर मुस्लिमों के साथ तामुल कैसा होना चाहिए, उनके साथ लेन देन कैसा होना चाहिए, उनके साथ खाने पीने का मामला कैसा होना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, लेकिन ऐसी कोई पाबंदी नहीं लगाई है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आप उनको रहने के लिए घर नहीं दे सकते, उनको आप ठिकाना नहीं दे सकते, ऐसी कोई बात नहीं बताई गई है इस्लाम में। बल्कि quran में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा है कि सूरह मुम्तहिना आयत आठ में अल्लाह ने कहा है कि ला यन्हाकुमुल्लाहु अनिल लज़ीना लम युक़ातिलुकुम फ़िद्दीन व लम युख़रिजुकुम मिन दियारिकुम अन तबर्रुहुम व तुक़सितू इलैहिम इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन। अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह तुम्हें इस बात से नहीं रोकता कि जिन गैर मुस्लिमों ने तुम्हारे साथ मज़हब के नाम पे लड़ाई नहीं लड़ी, तुम्हारा क़िताल नहीं किया, तुमको मारा नहीं, वलम युख़रिजुकुम मिन दियारिकुम, तुम्हें तुम्हारे घरों से नहीं निकाला, अन तबर्रुहुम, तुम उनके साथ नेकी करो।
अच्छा सलूक करो। व तुक़सितु इलैहिम, उनके साथ इंसाफ करो, अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में कहा है कि जो नॉन मुस्लिम तुम्हारे साथ लड़ाई नहीं करते हैं और तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं देते हैं, तुम्हें तुम्हारे घरों से नहीं निकालते हैं, तो उनके साथ आप अच्छा सलूक कर सकते हो। तो अच्छा सलूक में ये भी है कि आप किसी के रहने का इंतज़ाम कर दें, तो ये भी एक तरह का ताउन है। आप उनके साथ ये अच्छा सलूक कर सकते हैं। आप उनसे घर लेते हैं किराए पे, तो उनको भी आप किराए पे घर दे सकते हैं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। ये फ़र्क जहन में रखना ज़रूरी है कि आप उसको किसी ख़ास गलत काम करने के लिए नहीं दे रहे हैं, उसको रहाइश के लिए दे रहे हैं। अब रहते हुए कोई क्या करता है वो जाने, लेकिन आपसे जो बात हुई है वो रहने के लिए हुई है। हाँ, अगर मसला ये है कि कोई शराब की दुकान खोलने के लिए मांग रहा है या ख़ास बिल्कुल खालिस हराम काम के लिए मांग रहा है, तो उसको आप घर नहीं दे सकते। लेकिन जो रहने के लिए घर मांग रहा है उसे आप दे सकते हैं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।